Hello everyone, welcome back. स्वागत है आप सभी का end to end machine learning project pipeline playlist day six के अंदर। पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था डेटा ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में एंड कंप्लीट डेटा ट्रांसफॉर्मेशन करने के बाद हम लोग एक पिकल फाइल जनरेट किए थे प्री प्रोसेसर डॉट पिकल फाइल। तो चलो कंटिन्यू करते हैं इस वीडियो में, जहां पे हम लोग कंप्लीट model training के बारे में डिस्कस करेंगे, मल्टीपल एल्गोरिदम्स यूज करेंगे and based upon the algorithms हम लोग हाइपर पैरामीटर टोनिंग्स भी यूज करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चलते हैं अपने एसआरसी फोल्डर के अंदर, कंपोनेंट फोल्डर के अंदर एंड क्रिएट करते हैं एक file model training dot P Y. So मैं क्रिएट करता हूं यहाँ पे file model trainer, model underscore trainer dot P Y file हम लोग क्रिएट करते हैं एंड कंप्लीट कोड करना इस फाइल के अंदर स्टार्ट करेंगे। बट उससे पहले मैं क्या करता हूं, उससे पहले मैं अपना टर्मिनल ओपन करता हूं और सबसे पहले इस फाइल को मैं पुश करता हूं गिटहब पे, सो that कि आपको इसको यूज कर सको। So git add, git status, git commit hyphen m data transformation completed. जैसे हम लोग हिट इंटर करेंगे सो हमारा क्रिएट हो चुका है git push origin main. So ये फ्यू सेकेंड लेगा पुश होने में कंप्लीट फाइल, बिकॉज हमारे पास बहुत सारे फाइल्स क्रिएट हो गए हैं। सो ठीक है, पुश हो चुका है, वेरीफाई कर लेते हैं, गिटहब पे चलते हैं। सो ये देखो हमारे पास ये लास्ट वीक का अपडेटेड फाइल है, इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ एक बार। जैसे ही हम लोग रिफ्रेश करेंगे हमारे पास जो भी अपडेटेड फाइल है वो आ गया। यहाँ पे देखो अपडेटेड नाउ, अपडेटेड नाउ, तो जो भी हम लोग अपडेटेड फाइल है वो कंप्लीट अपडेट हो चुका है। कहाँ पे? हमारे गिटहब प्रोफाइल के अंदर। अब हम लोग क्या करेंगे, स्टार्ट करते हैं अब हम लोग model trainer. So model trainer start करने से पहले हमें क्या चाहिए, हमें कुछ लाइब्रेरी को इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो चलो इंपॉर्टेंट लाइब्रेरी को इंपोर्ट करते हैं। सो मैं जाता हूँ पिछले फाइल में एंड यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट लाइब्रेरी को मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ जो कि पिछले बार हम लोगों ने यूज किया था। ठीक है, सो ये सारे कुछ लाइब्रेरी हमें चाहिए। अपार्ट फ्रॉम दिस वन हम लोग क्या करेंगे, कुछ मशीन लर्निंग का एल्गोरिदम्स भी इंपोर्ट करेंगे, like logistic regression, decision tree, random forest, grid search. तो ये सारे एल्गोरिदम जो है हम लोग इंपोर्ट करने वाले हैं। तो चलो इंपोर्ट करते हैं ये करके, from sklearn dot linear model import करते हैं हम लोग यहाँ से लॉजिस्टिक रिग्रेशन। क्यों लॉजिस्टिक रिग्रेशन यहाँ पे इंपोर्ट कर रहे हैं? क्योंकि हमें पता है कि जो भी हमारा प्रॉब्लम स्टेटमेंट है ये क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम स्टेटमेंट है। अगर मैं आपको फिर से यहाँ पे शो करूँ क्या हमें फाइंड आउट करना है, the goal is to accurately predict whether or not a person is making more than or less than a fifty thousand dollar in a year. So हमारे पास जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट है ये क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम स्टेटमेंट है। ठीक है, सो हम लोग यहाँ पे लॉजिस्टिक रिग्रेशन इंपोर्ट कर चुके हैं। अब हम लोग इंपोर्ट करते हैं decision tree classifier and random forest. So from Sklearn dot tree import क्या कर रहे हैं हम लोग, हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं decision tree classifier. From sklearn dot ensemble हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं random forest, random forest classifier हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं। गोइंग फॉरवर्ड अगर हमें और भी एल्गोरिथम अप्लाई करना है तो हम लोग उसको इंपोर्ट करेंगे। नेक्स्ट अब हम लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट अब हम लोग क्लास क्रिएट करते हैं। कौन सा class, model trainer config class. क्यों model trainer config class create कर रहे हैं, क्योंकि जैसे कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने डेटा ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर यहाँ पे डेटा ट्रांसफॉर्मेशन कॉन्फिग क्रिएट किए थे एंड उसके बाद एक फोल्डर के अंदर हम लोग प्रोसेसर डॉट पिकल फाइल को हम लोग सेव कर रहे थे। सेम करेंगे हम लोग मॉडल ट्रेनर के अंदर भी। सो हम लोग क्लास क्रिएट करते हैं, class model trainer config, model trainer config and इसके अंदर मैं क्या करूंगा, सबसे पहले एक वेरिएबल डिफाइन करता हूं एंड उस वेरिएबल के अंदर फोल्डर पाथ डिफाइन करूंगा एंड उसके अंदर जो भी हमारे पास मॉडल डॉट पिकल फाइल या फिर जो भी चीज़ें आपको डिफाइन करना है वो चीज़ें आप डिफाइन कर सकते हो। सो मैं एक वेरिएबल क्रिएट करता हूं सबसे पहले। So train underscore model underscore file underscore path करके मैं एक वेरिएबल क्रिएट करता हूं। इसके अंदर हम लोग डिफाइन करेंगे O S dot path dot join and कहाँ पे हम लोग ज्वाइन कर रहे हैं, सो हम लोग ज्वाइन कर रहे हैं अपने आर्टिफैक्ट फोल्डर के अंदर। मैं एक फोल्डर क्रिएट करूंगा, सो आर्टिफैक्ट फोल्डर, इसके अंदर मैं एक फोल्डर क्रिएट करूंगा मॉडल अंडरस्कोर ट्रेनर नाम से मैं फोल्डर क्रिएट करूंगा एंड then इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, पिकल फाइल को सेव करेंगे। So model dot pickle file, जो भी हमारे पास आफ्टर ट्रेनिंग जो भी पिकल फाइल आएगा उसको हम लोग सेव करेंगे कहां पे, अपने इस आर्टिफैक्ट फोल्डर के अंदर। आर्टिफैक्ट फोल्डर के अंदर एक फोल्डर क्रिएट करेंगे मॉडल ट्रेनर, उसके अंदर हम लोग क्रिएट करेंगे एंड सेव करेंगे मॉडल डॉट पिकल फाइल को, ठीक है। सो ये हमारा कॉन्फ़िग क्लास हम लोग यहाँ पे डिफाइन कर चुके हैं। सो इसको मैं नेक्स्ट लाइन में ले लेता हूँ, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग क्लास क्रिएट करते हैं, कौन सा क्लास, model training का class. So class model trainer, model trainer class में क्रिएट करता हूं एंड इसके अंदर हम लोग कंस्ट्रक्टर डिफाइन करेंगे। So define underscore underscore init underscore underscore self function को मैं कॉल करूंगा सेल्फ फंक्शन एंड उसके बाद हम लोग कॉल करेंगे अपने सेल्फ डॉट किसको, मॉडल ट्रेनर कॉन्फिग को। So model trainer underscore config config model trainer config and इसको हम लोग डिफाइन करेंगे अपने मॉडल ट्रेनर कॉन्फिग क्लास से, ठीक है। सेम चीज हम लोग कर रहे थे अपने data transformation and data ingestion के अंदर, सेम चीज कर रहे थे, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे डेकोरेटर मैं डिफाइन कर देता हूं अपना मॉडल ट्रेनर कॉन्फिग के अंदर। So at data class decorator मैं डिफाइन कर देता हूं, ठीक है। सो ये हमारा कंप्लीट दो क्लास क्रिएट हो चुका है। फर्स्ट क्लास जो है मॉडल ट्रेनर कॉन्फिग का है, सेकंड जो क्लास है हमारा कौन सा क्लास है, वो है हमारे पास मॉडल ट्रेनर क्लास। उसके अंदर हम लोग यहाँ पे कंस्ट्रक्टर क्रिएट कर रहे हैं, कंस्ट्रक्टर के अंदर हम लोग डिफाइन कर रहे हैं अपने मॉडल ट्रेनर कॉन्फिग को। अब हम लोग क्या करेंगे, फंक्शन डिफाइन करेंगे। सो फंक्शन डिफाइन है फंक्शन, कौन सा फंक्शन, इनिशिएट मॉडल ट्रेनर का। So initiate underscore model underscore trainer एक मैं फंक्शन क्रिएट कर रहा हूं एंड इसके, इसके अंदर हम लोग डिफाइन करेंगे सेल्फ First parameter, second parameter हम लोग देंगे train data and test data. So train underscore array, array के फॉर्मेट में मैं देता दे रहा हूं यहाँ पे train array and test underscore array, ठीक है। सो दो डेटा दे रहा हूं मैं, train array and test array. उसके बाद हम लोग यहाँ पे कॉल करेंगे ट्राई एंड एक्सेप्ट ब्लॉक को। So try parse except exception as E and उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, रेज करेंगे कस्टम एक्सेप्शन को, जहां पे पास करेंगे हम अपना ई कॉमा सिस। ई क्या है हमारे पास, एरर है, सिस क्या है हमारे पास, एरर डिटेल्स है, ठीक है। अब जो भी कोड करना है हमें वो कंप्लीट कोड हम लोग करेंगे किसके अंदर, अपने ट्राई एंड एक्सेप्ट ब्लॉक के अंदर। सो चलो ट्राई एंड एक्सेप्ट ब्लॉक के अंदर सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, अपने X train, Y train, X test and Y test को हम लोग डिफाइन करते हैं। सो क्रिएट करते हैं वेरिएबल सबसे पहले X underscore train, Y underscore train, X underscore test and Y underscore test. सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूं, सबसे पहले मैं वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूं। इस वेरिएबल के अंदर अब हम लोग क्या डिफाइन करेंगे, अपने ट्रेन एरे का डेटा। सो, इस वेरिएबल के अंदर हम लोग एक एक करके ट्रेन एरे का डेटा डिफाइन करते हैं। सो, सबसे पहले मैं train array and test array define करता हूं। So train array, train array में हम लोग कौन सा डेटा लेंगे, सो ट्रेन एरे में मुझे डेटा चाहिए ऑल रो चाहिए, जो भी हमारे पास डेटा है उसका कंप्लीट रो चाहिए, और apart from the target column सारा कॉलम चाहिए। So minus one, minus one it means कि यहाँ पे देखो रो में मैं डिफाइन कर रहा हूँ सिर्फ कॉलम, इट मीन्स कि कंप्लीट रो चाहिए। एंड यहाँ पे कॉलम में मैं डिफाइन कर रहा हूँ apart from the last column, मुझे जो है कंप्लीट कॉलम चाहिए। नेक्स्ट अब हम लोग क्या डिफाइन करेंगे ट्रेन एरे में, इस टाइम मुझे क्या चाहिए, इस टाइम मुझे चाहिए कंप्लीट रो, कंप्लीट रो चाहिए और सिर्फ लास्ट, सिर्फ टारगेट कॉलम का रो चाहिए, सिर्फ टारगेट कॉलम का। सेम चीज हम लोग डिफाइन करेंगे किसके लिए, सेम चीज अब हम लोग डिफाइन करेंगे अपने टेस्ट डेटा के लिए। सो यहाँ पे मैं चेंज करता हूँ train array to test array, train array to test array, ठीक है। सो हमारा हो चुका है ट्रेन एरे, यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास कॉमा सारी जगह पे वन बाई वन, ठीक है। सो ट्रेन एरे के लिए हम लोग कंप्लीट रो ले रहे हैं एंड कॉलम ले रहे हैं, सिर्फ कौन सा column, target column. Again test के लिए हम लोग ले रहे हैं एक बार complete row and apart from the target column ले रहे हैं एंड लास्ट में हम लोग ले रहे हैं सिर्फ टारगेट कॉलम, ठीक है। सो ये हम लोग कंप्लीट अपना डेटा डिफाइन कर दिए। कौन सा data, X train data, Y train data, X test data and Y test data. अब हम लोग क्या डिफाइन करेंगे, अब हम लोग model को डिफाइन करेंगे। सो डिफाइन करते हैं model इक्वल टू, कौन कौन सा model हम लोग यूज कर रहे हैं। सो यहाँ पे हम लोग मल्टीपल model यूज कर रहे हैं, random forest, logistic regression and decision tree. Three algorithms हम लोग यहाँ पे यूज कर रहे हैं, थ्री Machine लर्निंग एल्गोरिदम्स यूज कर रहे हैं। सो चलो एक एक करके सारे Algorithm को हम लोग डिफाइन करते हैं। सो फर्स्ट Algorithm मैं यहाँ पे डिफाइन करता हूँ कौन सा, रैंडम random forest and उसके बाद हम लोग कॉल करेंगे अपने रैंडम फॉरेस्ट Algorithm को। सो, इसको मैं यहाँ पे हमारे पास रैंडम फॉरेस्ट एल्गोरिदम्स इसको मैं ओपन करता हूँ and yes copy and paste first algorithm. इसी तरह हम लोग डिफाइन करेंगे कौन सा? सेकेंड Algorithm. सो उसके लिए हम लोग कॉल करते हैं क्या है हमारे पास second algorithm, so decision tree. So मैं इसको कॉपी करता हूँ यहाँ पे डिसीजन ट्री एल्गोरिदम्स एंड उसके बाद हम लोग डिसीजन ट्री Algorithm के ऑब्जेक्ट को कॉल करेंगे। लास्ट कौन सा Algorithm है हमारे पास? लॉजिस्टिक रिग्रेशन, ठीक है, लॉजिस्टिक रिग्रेशन एल्गोरिदम्स हम लोग कॉल करेंगे। सो इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, लॉजिस्टिक रिग्रेशन Algorithm को पेस्ट करूंगा यहाँ पे, ठीक है। सो यहाँ पे हम लोग कंप्लीट तीनों एल्गोरिदम्स को डिफाइन कर रहे हैं। फर्स्ट हमारा है रैंडम फॉरेस्ट, सेकेंड है हमारे पास डिसीजन ट्री, थर्ड है हमारे पास logistic regression. Okay, so logistic regression में हमारे पास ये आएगा, ठीक है। सो लॉजिस्टिक रिग्रेशन तीन एल्गोरिदम्स हम लोग कॉल कर रहे हैं। नेक्स्ट अब हम लोग क्या करेंगे, हमारा यहाँ पे एल्गोरिदम्स हम लोग डिफाइन कर दिए हैं। सो यहाँ पे जैसे कि ओके, सो हम लोग यहाँ पे क्या किए हैं, यहाँ पे मैं ग्रिड सर्च सीवी इंपोर्ट नहीं किया हूँ। सो चलो ग्रिड सर्च सीवी इंपोर्ट कर लेता हूँ। क्यों? क्योंकि मुझे करना है यहाँ पे hyper parameter tuning. So from sklearn dot model selection क्या मैं इंपोर्ट करने वाला हूँ, मैं इंपोर्ट करने वाला हूँ ग्रिड सर्च सीवी। मैं यूज करने वाला हूँ यहाँ पे hyper parameter tuning. So hyper parameter tuning करने के लिए मुझे क्या चाहिए, मुझे जो है कुछ पैरामीटर्स चाहिए, राइट। सो पैरामीटर जो है, अगर मैं यहाँ पे आपको जुपिटर नोटबुक बताऊँ, सो जुपिटर नोटबुक के अंदर मैं कुछ पैरामीटर्स यहाँ पे डिफाइन करके रखा हूँ, ये कंप्लीट पैरामीटर्स। सो इसको मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले इसको कॉपी करता हूँ यहाँ से, चलते हैं मॉडल ट्रेनर फाइल के अंदर एंड इसको मैं यहाँ पे लेता हूँ नीचे नेक्स्ट लाइन के अंदर। सो ये हमारे पास आ गया है मॉडल ट्रेनर एंड यहाँ पे मैं क्या करूँगा, सो ये आ जाएगा हमारे पास ट्राई एक्सेप्ट एंड यहाँ पे मैं कंप्लीट पैरामीटर्स को क्या कर दूंगा, पेस्ट कर दूंगा। क्या क्या है हमारे पास पैरामीटर पे, रैंडम फॉरेस्ट का पैरामीटर है, डिसीजन ट्री का पैरामीटर्स है एंड लॉजिस्टिक रिग्रेशन का पैरामीटर है। सो मैं कंप्लीट, सो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे जो भी नाम मैं यहाँ पे यूज किया हूँ ना, सेम नाम मैं यहाँ पे यूज कर लेता हूँ, ठीक है। सो सेक फॉर सिंप्लिसिटी मैं सेम चीज़ मैं कॉपी एंड पेस्ट कर रहा हूँ यहाँ पे, सो that कि ज़्यादा जो है हमारे पास कंफ्यूजन ना हो आपको। सो सेम चीज़ को मैं कॉपी पेस्ट कर ले रहा हूँ। सो ओके, सेम चीज़ आ चुका है हमारे पास सारे जगह पे, ठीक है। सो मैं सबसे पहले model डिफाइन कर रहा हूँ, उसके बाद पैरामीटर डिफाइन कर रहा हूँ one by one, random forest का, डिसीजन ट्री का पैरामीटर एंड लॉजिस्टिक रिग्रेशन का पैरामीटर। क्या है इस पैरामीटर के अंदर? सो देखो, सबसे पहले अगर मैं आपको यहाँ पे ले चलूँ रैंडम फॉरेस्ट Algorithm के डॉक्यूमेंटेशन पे, सो रैंडम फॉरेस्ट स्केलर डॉक्यूमेंटेशन पे अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो क्या है हमारे पास इसके अंदर। सो इसके अंदर हमारे पास कुछ पैरामीटर्स होते हैं like N estimator, creation, max depth, mean sample split, mean sample leaf, mean weight function, max features, max leaf nodes. तो मल्टीपल मल्टीपल पैरामीटर्स होते हैं। तो वहां से मैं क्या किया हूँ, कुछ पैरामीटर्स यहाँ पे ऐड किया हूँ like class weight, estimator, Max depth and mean simple split. Again same for the decision tree, class weight, creation, splitter, max depth, mean sample split, mean sample lift, max features. तो ये जो पैरामीटर जो भी हम लोग रैंडम फॉरेस्ट के लिए, डिसीजन ट्री के लिए एंड लॉजिस्टिक रिग्रेशन के लिए हम लोग डिफाइन किए, ये कंप्लीट पैरामीटर जो है चेंजेबल पैरामीटर होता है, ठीक है, चेंजेबल पैरामीटर होता है। सो इसको आप कभी भी चेंज कर सकते हो एंड बेस्ड अपॉन लेट्स से कि अगर आपका एक्यूरेसी जो है वो बहुत ही कम आ रहा है और प्रिसीजन या फिर रिकॉल ये जो वैल्यू है या फिर एफ वन स्कोर का जो वैल्यू है वो आपको बहुत ही अच्छा नहीं आ रहा है, आप बोल सकते हो अच्छा नहीं आ रहा है, तो इस केस में आप क्या करोगे, आप अपना कंप्लीट पैरामीटर जो है यहाँ पे हम लोग यूज कर रहे हैं उसको चेंज करोगे, अपना model को फिर से रीट्रेन करोगे एंड उसके बाद फिर से आप अपना accuracy, precision, recall, F one score complete जो है वैल्यू चेक करोगे। अगर आप सेटिस्फाई हो, आप बोल सकते हो कि ठीक है हमारा model अब सही है, फिर आप गुड टू गो हो, no need to change again and उस model को आप यूज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने अपना model का डिफाइन किया सबसे पहले थ्री Algorithm, उसके बाद हम लोग यहाँ पे कंप्लीट पैरामीटर्स को हम लोग डिफाइन कर रहे हैं। अब पैरामीटर्स में आप एक चीज ध्यान देना कि यहाँ पे जो भी हम लोग पैरामीटर्स डिफाइन किए यहाँ पे हम लोग की एंड वैल्यू के पेयर में डिफाइन किए। क्यों? क्योंकि एक की के अंदर हमारे पास मल्टीपल वैल्यूज हम लोग यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो सेम चीज जो है हम लोग गोइंग फॉरवर्ड यूज करने वाले हैं, सो मेक श्योर कि आप इस चीज को आप याद रखो, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पे मैं एक वेरिएबल क्रिएट करता हूं। कौन सा variable? Model report. But model report variable create करने से पहले हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले चलते हैं यूटिल्स फाइल के अंदर। यूटिल्स फाइल के अंदर एक जो है फंक्शन क्रिएट करते हैं, हेल्पर फंक्शन क्रिएट करते हैं। कौन सा हेल्पर फंक्शन? यहाँ पे हम लोग मल्टीपल एल्गोरिदम्स यूज कर रहे हैं। अब आप किस बेसिस पे इस Algorithm को इवेल्युएट करोगे, बिकॉज एट द एंड हमें एक ही फाइनल model फाइंड आउट करना है इस तीनों से। सो उसके लिए हमें model को इवेल्युएट करना पड़ेगा, तभी हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं कि कौन सा model हम लोग फाइनल प्रोडक्शन के लिए यूज कर सकते हैं, राइट। तो उसके लिए हमें डिफाइन करना पड़ेगा क्या, मॉडल इवेल्युएशन, सो डेट कि हम लोग अपने model को इवेल्युएट कर सके एंड फाइनल model को सिलेक्ट कर सके। सो उसके लिए हमें यूज करना पड़ेगा यूटिल्स फाइल, जहां पे हम लोग हेल्पर फंक्शन को डिफाइन करेंगे। सो चलते हैं यूटिल्स फाइल के अंदर। सो यहाँ पे एक यूटिल्स फाइल हम लोगों ने डेटा ट्रांसफॉर्मेशन के टाइम पे क्रिएट किया था। चलो अब दूसरा हेल्पर फंक्शन हम लोग यहाँ पे डिफाइन करते हैं। सो डिफाइन करता हूं मैं, define a function to evaluate, evaluate क्या, सो मॉडल्स इवेल्युएट करने के लिए मैं एक फंक्शन डिफाइन कर रहा हूँ और इसके अंदर हम लोग कुछ पैरामीटर्स डिफाइन करेंगे। सो अभी मैं यहाँ पे पास डिफाइन करता हूँ। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं कुछ मैट्रिक्स को इंपोर्ट कर लेता हूँ। सो मैट्रिक्स मैं इंपोर्ट करता हूँ फ्रॉम स्केलर्न डॉट मैट्रिक्स। क्या कर रहा हूँ मैं, इंपोर्ट कर रहा हूँ एक्यूरेसी इंपोर्ट करता हूँ, कंफ्यूजन मैट्रिक्स इंपोर्ट करता हूँ। So import accuracy score, Confusion matrix, precision, precision recall curve हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। F one score, F one score, so ये सारे मैं क्या कर रहा हूँ, F one, F one score, ये सारे मैं कुछ जो है इवेल्युएशन मैट्रिक्स को मैं इंपोर्ट कर रहा हूँ। सो हमारे पास प्रिसीजन रिकॉल स्कोर कर्व आ गया। सो मैं क्या करता हूँ, प्रिसीजन रिकॉल स्कोर को भी मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ यहाँ पे। सो हमारे पास प्रिसीजन हो गया एंड रिकॉल स्कोर हो गया, ठीक है। सो ये कुछ मैट्रिक्स को मैं इंपोर्ट कर रहा हूँ और बेस्ड अपॉन दिस मैट्रिक्स हम लोग क्या करेंगे, अपने मशीन लर्निंग एल्गोरिदम्स को इवेल्युएट करेंगे। सो, यहाँ पे अपने फंक्शन के अंदर हमें कुछ पैरामीटर पास करना पड़ेगा। कौन सा parameters? X train data, Y train data, X test data, Y test data, models and the parameters. So मैं क्या करता हूँ, चलते हैं यहाँ पे और यहाँ पे सबसे पहले मैं एक कमेंट पास करता हूँ। कमेंट पास करने के बाद यहाँ पे ओके, सो इस चीज़ को हटाओ, मैं इस कंप्लीट चीज़ को मैं यहाँ से मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। कंप्लीट चीज़ को मैं यहाँ से कॉपी पेस्ट करता हूँ, एक्स ट्रेन को, वाई ट्रेन को, एक्स टेस्ट को, वाई टेस्ट को। उसके अलावा हमें कुछ और भी पैरामीटर चाहिए, क्या model चाहिए एंड द पैरामीटर चाहिए। So model and parameters, so क्या है हमारे पास यहाँ पे पैरामीटर्स ही हम लोग डिफाइन किए हैं वेरिएबल, सो चेक कर लेता हूँ मैं। सो यस, यहाँ पे हम लोग पैरामीटर्स ही वेरिएबल डिफाइन किए थे। सो ये सारे कंप्लीट पैरामीटर्स को मैं यहाँ पे डिफाइन कर रहा हूँ अपने इवेल्युएट model फंक्शन के अंदर। अब हम लोग क्या करेंगे, ट्राई एंड एक्सेप्ट ब्लॉक को मैं डिफाइन करता हूँ यहाँ पे। So try pass and except block को मैं यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। सो एक्सेप्ट ब्लॉक, ठीक है। अब जो भी कोड हम लोग करेंगे कहाँ पे करेंगे, अपने ट्राई एंड एक्सेप्ट ब्लॉक के अंदर। सो, सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, जैसे कि हमें पता है यहाँ पे जो भी हम लोग पैरामीटर डिफाइन किए हैं ये की एंड वैल्यू के फॉर्मेट में, की एंड वैल्यू के फॉर्मेट में। सो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक रिपोर्ट नाम से एक एम्प्टी डिक्शनरी बनाता हूँ, सो that कि जो भी हमारे पास इवैल्यूएशन मैट्रिक्स का रिपोर्ट आएगा हम लोग उसको स्टोर करेंगे यहाँ पे। सो रिपोर्ट इक्वल टू एक एम्प्टी डिक्शनरी मैं डिफाइन कर रहा हूँ। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, मैं लूप डिफाइन करूंगा। सो चलो अब मैं लूप डिफाइन करता हूँ। सो फॉर आई इन रेंज, कहां से मैं कंप्लीट लेंथ काउंट करूंगा, किसका, अपने मॉडल्स का। सो लेंथ ऑफ, लेंथ ऑफ मैं लेंथ काउंट कर रहा हूं अपने model का कि ठीक है हमारे model में कितना, हमारा जो model है उसमें कितना एल्गोरिदम्स हम लोग डिफाइन किए हैं। So list of, list of model, so इसको मैं क्या कर देता हूँ, चेंज कर देता हूँ थोड़ा सा पैरामीटर को। सो मॉडल्स कर देता हूँ एंड इसको यहाँ पे मॉडल्स डिफाइन कर देता हूँ, ठीक है। सो मैं क्या कर रहा हूँ, लेंथ काउंट कर रहा हूँ अपने मॉडल्स का कि ठीक है जो भी हम लोग model डिफाइन किए हैं उसके अंदर कितना एल्गोरिदम्स है एंड कितना मॉडल्स हम लोग कॉल कर रहे हैं। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर अपने फॉर लूप के अंदर हम लोग एक वेरिएबल क्रिएट करते हैं model लिस्ट ऑफ। अब किसका लिस्ट हम लोग काउंट करने वाले हैं, सो हम लोग लिस्ट काउंट करने वाले हैं अपने model का। सो मॉडल्स, मॉडल्स मॉडल्स डॉट वैल्यू, हम लोग अपने मॉडल्स का वैल्यू काउंट कर रहे हैं, सो वैल्यूज, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट यहाँ जो है हमारे पास फर्स्ट जो हमारे पास बेस्ट model आएगा मुझे वही चाहिए। सो मैं यहाँ पे आई डिफाइन करता हूँ, for I in range first model को मैं यहाँ पे कॉल कर रहा हूँ। उसके बाद पैरामीटर कॉल करता हूँ, so para equal to parameter जो भी हम लोग यहाँ पे डिफाइन किया अपने पैरामीटर को, सो ये पैरामीटर आ जाएगा हमारे पास। अब हम लोग क्या करेंगे, अपने पैरामीटर्स के बेसिस पे model के की को कैलकुलेट करेंगे। सो पैरामीटर्स एंड इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, अपने लिस्ट को कॉल करेंगे। सो लिस्ट ऑफ कौन सा, list of models dot key dot keys and इसमें भी हमें क्या चाहिए, इसमें भी हमें फर्स्ट वैल्यू चाहिए। सो मैं यहाँ पे कॉल करूंगा आईथ जो फर्स्ट वैल्यू है हमारे पास, ठीक है। सो हम लोग यहाँ पे model डिफाइन करती हैं, पैरामीटर डिफाइन कर दिए। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग इंपोर्ट करेंगे सबसे पहले अपने ग्रिड सर्च सीवी Algorithm को। यहाँ पे भी मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा, सो मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे चलते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब हम लोग ऑब्जेक्ट कॉल करेंगे किसका, अपने ग्रिड सर्च सीवी एल्गोरिदम्स का। सो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक वेरिएबल फिर से बनाता हूँ। So grid search equal to grid search equal to grid sorry so यहाँ पे जो होगा हमारे पास ग्रिड सर्च एल्गोरिदम्स को हम लोग कॉल करेंगे, सिर्फ इसी का ऑब्जेक्ट बनाना है हमें। सो ग्रिड सर्च एंड इसके अंदर हम लोग model डिफाइन करेंगे, अपना पैरामीटर डिफाइन करेंगे and cross validation technique apply करेंगे यहाँ पे। सो मैं डिफाइन करता हूँ सबसे पहले मॉडल्स। सो मॉडल्स जो भी हम लोग model यूज कर रहे हैं, so model comma parameter. So parameter क्या है हमारे पास, सो यहाँ पे हम लोग पैरामीटर डिफाइन किए, कौन सा पैरामीटर हम लोग कॉल कर रहे हैं, सो जो वेरिएबल यहाँ पे हम लोग डिफाइन किए हैं, सो पैरामीटर एंड उसके बाद हमें डिफाइन करना है क्या, cross validation. So cross validation मैं यूज कर रहा हूँ क्या, आप थ्री एंड फाइव आप यूज कर सकते हो, मैं अभी के लिए यहाँ पे फाइव यूज कर रहा हूँ, ठीक है। So cross validation five times. उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जो हम लोग यहाँ पे वेरिएबल बनाए हैं जी एस ग्रिड सर्च नाम से, उसको अब हम लोग फिट करेंगे। So G S dot fit and fit के अंदर क्या होगा हमारे पास data, X train and Y train. So X underscore train comma Y underscore train. So X and X train and Y train हम लोग डिफाइन कर रहे हैं सेट करने के लिए। अब हम लोग model को कॉल करेंगे, so model dot model dot parameter को सेट करेंगे, so set underscore params set underscore params and इसके अंदर हमारे पास क्या आ जाएगा, इसके अंदर जो है हम लोग जो भी जीएस जो यहाँ पे ऑब्जेक्ट हम लोग डिफाइन कर रहे हैं वेरिएबल ऑब्जेक्ट को कॉल करने के लिए, उसको हम लोग कॉल करेंगे एंड बेस्ट पैरामीटर इससे हम लोग फाइंड आउट करेंगे। So G S star star G S com G S dot क्या होगा हमारे पास, underscore underscore best best params, best क्या होता है हमारे पास, पाराम्स। सो पाराम्स मैं एक बार चेक कर लेता हूँ इसको because इसमें मुझे कंफ्यूजन है इसके नेम्स में। So best params, okay, so हमारे पास होता है बेस्ट पाराम्स। सो चलते हैं एक बार यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन पे क्या होता है उसको मैं एक बार देखता हूँ।
बेस्ट पैरामीटर फाइंड आउट करने के लिए ऑब्जेक्ट कौन सा होता है, बस मुझे वो चीज़ चाहिए यहाँ पे। सो पैरामीटर यहाँ पे हम लोग डिफाइन कर रहे हैं, रिजल्ट आ रहा है यहाँ पे, हम्म, ठीक है, नहीं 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 नहीं। सो मुझे यहाँ पे देख लेने दो जो हमारे पास क्रिएट हो रहा है इसके अंदर ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट में से हम लोग क्या करेंगे, best params. Okay so best param जो है इवन हम लोग इस टाइप से भी डिफाइन कर सकते हैं, अगर डिफाइन करना चाहे तो बेस्ट पैरामीटर्स, इसको मैं फिर से ओपन करता हूँ। चलते हैं यहाँ पे ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन पे, क्या हमारे पास बेस्ट, हमारे पास कुछ तो सही, ओके सो बेस्ट पैरामीटर होता है हमारे पास, सो इसे हमें रिमूव करना पड़ेगा। सो बेस्ट, बेस्ट पैरामीटर, ठीक है। सो इस तरह से हम लोग क्या कर रहे हैं, जो भी हमारे पास पैरामीटर हम लोग कॉल कर रहे हैं, यहाँ पे हमारे पास मल्टीपल पैरामीटर कॉल कर रहे हैं, हम लोग बहुत सारे पैरामीटर कॉल कर रहे हैं एवरी एल्गोरिदम्स के अंदर, राइट। सो हमें क्या करना है, इस एल्गोरिदम से हमें फाइंड आउट करना है बेस्ट पैरामीटर, जो भी हमारे पास बेस्ट पैरामीटर होगा उस बेस्ट पैरामीटर को हम लोग सिलेक्ट करेंगे एंड उसी पे हम लोग ट्रेन करेंगे एल्गोरिदम को। सो यहाँ पे हम लोग बेस्ट पैरामीटर कैलकुलेट करेंगे। अब क्या करेंगे, model को हम लोग फिट करेंगे। So model dot fit, model dot fit कौन से डेटा पे हम लोग फिट करेंगे अपने model को, X train and Y train data पे। So X underscore train comma Y underscore train. So X train and Y train data पे हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको फिट कर रहे हैं। अब क्या करेंगे हम लोग प्रिडिक्शन डिफाइन करेंगे। So make prediction, make prediction, make prediction के लिए हमें क्या डिफाइन करना पड़ेगा, हमें डिफाइन करना पड़ेगा y underscore pred equal to y underscore pred equal to model dot, हमारे पास एक फंक्शन होता है model डॉट प्रेडिक्ट फंक्शन होता है। So model dot predict, predict किस डेटा पे, so x underscore test data पे हम लोग क्या करेंगे, प्रेडिक्ट करेंगे। उसके बाद हम लोग अगर एक्यूरेसी चेक करना है, so test underscore model underscore accuracy, accuracy, so accuracy check करने के लिए हमारे पास क्या है, एक्यूरेसी स्कोर, जो कि हम लोग यहाँ पे इंपोर्ट किए हैं। सो एक्यूरेसी स्कोर को हम लोग यूज कर सकते हैं। सो एक्यूरेसी स्कोर किस डेटा पे, वाई टेस्ट डेटा पे एंड वाई प्रेड डेटा पे। So Y underscore test and comma Y underscore pred. So Y underscore test and Y underscore pred data पे हम लोग क्या चेक कर रहे हैं, हम लोग चेक कर रहे हैं model का एक्यूरेसी। अब हम लोग क्या करते हैं, सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक वेरिएबल बना लेता हूँ इक्वल टू, अब इसके अंदर मैं क्या करूंगा, जो भी हम लोग टेस्ट model एक्यूरेसी जो डिफाइन किए हैं, अब हम लोग क्या करेंगे, रिपोर्ट कैलकुलेट करना है। क्यों, क्योंकि मुझे यहाँ पे रिपोर्ट स्टोर भी तो करना है, राइट। सो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे डिफाइन करता हूँ रिपोर्ट किस फॉर्मेट में, रिपोर्ट को जो है मैं लिस्ट कैलकुलेट करूंगा। सो लिस्ट ऑफ, यहाँ पे जो चीज़ हम लोग यहाँ पे डिफाइन किए थे list of model, list of model, मैं इस चीज़ को यहाँ पे कॉपी करूंगा। So list of model same चीज़ को मैं यहाँ पे कॉपी करूंगा and so list of model report, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, ओके सो ये जो चीज़ है हमारे पास, ये इस साइड से आएगा हमारे पास ये, और यहाँ पे ये आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग इसको रिटर्न करेंगे, किस चीज को रिटर्न करेंगे हम लोग, रिपोर्ट को। सो रिटर्न कर रहे हैं मैं रिपोर्ट को। सो इसको मैं बैक करता हूँ थोड़ा सा। क्या कर रहे हैं यहाँ पे हम लोग, कंप्लीट, कंप्लीट फंक्शन के अंदर हम लोग डिफाइन किए हैं सबसे पहले इवेल्युएट model. इवेल्युएट model के अंदर हम लोग कॉल कर रहे हैं एक्स ट्रेन डेटा को, Y train data, X test data and Y test data. Apart from this हम लोग यहाँ पे कॉल कर रहे हैं किस चीज को, अपने मॉडल्स को एंड अपने पैरामीटर्स को। उसके बाद हम लोग try and except block call कर रहे हैं। क्या है हमारे पास ट्राई एंड एक्सेप्ट ब्लॉक के अंदर, सबसे पहले हम लोग एक empty string, empty dictionary call किए हैं। क्यों? क्योंकि जो भी हमारे पास एक्यूरेसी और जो भी इवैल्यूएशन मैट्रिक्स हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं, सो कंप्लीट रिपोर्ट मैं क्या चाहता हूं, इस डिक्शनरी के फॉर्मेट में हम स्टोर करना चाहते हैं, ठीक है, पहला चीज। उसके बाद हम लोग क्या कर रहे हैं, कंप्लीट फॉर लूप रन कर रहा हूं मैं, जहां पे मैं कैलकुलेट कर रहा हूं कितने मॉडल्स है, मॉडल्स का value, the first value and the complete parameter. उसके बाद यहाँ पे मैं कंप्लीट ग्रिड सर्च से भी अप्लाई कर रहा हूँ, जहाँ पे मॉडल एंड पैरामीटर हम लोग डिफाइन कर रहे हैं। उसके बाद हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे क्रॉस वैलिडेशन टेक्निक अप्लाई कर रहा हूँ फाइव, फिट कर रहे हैं model को, बेस्ट पैरामीटर फाइंड आउट कर रहे हैं based upon the best parameter. फिर से model को हम लोग फिट करेंगे, model को फिट करने के बाद प्रेडिक्ट कर रहे हैं एंड एक्यूरेसी को चेक करने के बाद रिपोर्ट के अंदर हम लोग रिटर्न कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हम लोग इवेल्युएट model करके एक फंक्शन हम लोग क्रिएट कर चुके हैं। अब ये इवेल्युएट model फंक्शन जो है हम लोग यूज करेंगे कहाँ पे, अपने मॉडल ट्रेनर के अंदर। ओके, सो यहाँ पे देखो नाम जो है मिसमैच है, ठीक है, चलेगा, मॉडल आर एल है, चलेगा, कोई इशू नहीं है, ठीक है। सो हम लोग यहाँ पे आ गए हैं फिर से अब अपने मॉडल ट्रेनर फाइल के अंदर। अब मॉडल ट्रेनर फाइल के अंदर अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले मैं एक वेरिएबल डिफाइन करता हूँ, सो मॉडल अंडरस्कोर रिपोर्ट, और इसको मैं क्या करता हूँ, डिक्शनरी के फॉर्मेट में मैं डिफाइन करता हूँ। सो डिक्शनरी इक्वल टू अपने फंक्शन को कॉल करेंगे, कौन से फंक्शन को, इवेल्युएट मॉडल फंक्शन को। इससे पहले हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा, सो इंपोर्ट करता हूं मैं यहाँ पे फ्रॉम, क्या है हमारे पास फोल्डर का नाम, S R C. So S R C dot utils, क्या हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं, यूटिल्स से हम लोग इंपोर्ट कर रहे हैं किस चीज को, इवेल्युएट मॉडल फंक्शन को। आते हैं फिर से अब हम लोग यहाँ पे, सो यहाँ पे हम लोग डिफाइन कर रहे हैं इवेल्युएट मॉडल। अब इवेल्युएट मॉडल के अंदर हमें क्या क्या डिफाइन करना पड़ेगा, अपने एक्स ट्रेन का डेटा, वाई ट्रेन का डेटा, एक्स टेस्ट का डेटा, वाई टेस्ट का डेटा, अपना models and the parameter, complete thing, जो भी चीजें, जो भी चीजें इस फंक्शन के अंदर हम लोग डिफाइन किए हैं, ये सारा ही चीज हमें क्या करना पड़ेगा, कॉल करना पड़ेगा। सो मैं लाता हूँ यहाँ पे इसको कंप्लीट चीज को मैं कॉपी करता हूँ, एक एक करके हम लोग क्या करेंगे, इसको पेस्ट करना मैं स्टार्ट करूंगा। सो एक्स ट्रेन हो चुका है हमारे पास। इसी तरह अगर मैं वाई ट्रेन का बात करूं तो ये वाई ट्रेन हो चुका है। इसी तरह अगर मैं एक्स टेस्ट का बात करूं तो ये एक्स टेस्ट हो चुका है, because same चीज़ सेम वेरिएबल मैं यहाँ से कॉपी पेस्ट किया था, राइट, सेम चीज़ मैं कॉपी पेस्ट किया था वहाँ पे। सो मैं इसको कॉपी पेस्ट करता हूँ एक एक करके, Y test equal to Y test, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे model डिफाइन करता हूँ। सो मॉडल्स, मॉडल्स क्या है हमारे पास यहाँ पे, सो मॉडल्स हमारे पास क्या है, ये मॉडल है। सो मैं मॉडल्स डिफाइन करता हूँ, मॉडल इक्वल टू मॉडल्स।
एंड पैरामीटर क्या है मेरे पास यहाँ पे, सो पैरामीटर सेम पैरामीटर है, सो सेम पैरामीटर को मैं कॉल कर दे रहा हूँ। सो ये ओके, सो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास क्या, इक्वल टू। क्या कर रहे हैं हम लोग, इवेल्युएट model फंक्शन के अंदर हम लोग कंप्लीट एक्स ट्रेन को कॉल कर रहे हैं, वाई ट्रेन को कॉल कर रहे हैं, एक्स टेस्ट को कॉल कर रहे हैं, वाई टेस्ट के कॉल कर रहे हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस हम लोग क्या कर रहे हैं, अपने मॉडल्स एंड कंप्लीट पैरामीटर को कॉल कर रहे हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, ये हमारे पास कंप्लीट इवेल्युएट फंक्शन हम लोग डिफाइन कर चुके हैं। अब हम लोग एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे, कौन सा वेरिएबल, जहां से हमें बेस्ट स्कोर मिल सके, बेस्ट model का स्कोर मिल सके, बिकॉज मल्टीपल एल्गोरिदम्स है। Based upon the multiple algorithms at the end मुझे एक ही model सेलेक्ट करना है फाइनल प्रोडक्शन के लिए। सो, उसके लिए मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ, बेस्ट model अंडरस्कोर स्कोर करके मैं एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं रिपोर्ट को, जो भी रिपोर्ट हम लोग जनरेट किए हैं उसको क्या करेंगे, सॉर्ट करेंगे। सो मैक्स ऑफ सॉर्टेड, और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, अपने मॉडल रिपोर्ट, जो यहाँ पे हम लोग मॉडल रिपोर्ट वेरिएबल क्रिएट कर रहे हैं, इसको मैं डिफाइन करूंगा। सो मॉडल रिपोर्ट यहाँ पे नहीं, इसके अंदर मॉडल रिपोर्ट डॉट वैल्यूज, ठीक है, डॉट वैल्यूज। सो इससे हमारे पास क्या आ जाएगा, इससे हमारे पास बेस्ट model आ जाएगा। सो मैं क्या करता हूँ, एक कमेंट डिफाइन कर देता हूँ यहाँ पे। So to get the best model from our from our dictionary, so to get best model from our report dictionary, ठीक है, from our report dictionary. So अपने रिपोर्ट डिक्शनरी से हम लोग क्या कर रहे हैं, बेस्ट model को फाइंड आउट कर रहे हैं। अब मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल फिर से बनाता हूँ। सो इस टाइम मैं वेरिएबल बना रहा हूँ, get a best model name. So best underscore comment नहीं, वेरिएबल बनाना है मुझे, best underscore model underscore name करके मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ। अब इस वेरिएबल के अंदर हम लोग क्या करेंगे, इस वेरिएबल के अंदर सबसे पहले हम लोग मॉडल रिपोर्ट, जो भी हम लोग मॉडल मल्टीपल model है उसका क्या करेंगे, की को कैलकुलेट करेंगे। कौन सा की है, की हमारे पास ये है, इसके अंदर हमारे पास मल्टीपल की एंड वैल्यू है। सो हम लोग की को फाइंड आउट करेंगे, ठीक है, कौन सा हमारा बेस्ट model है। Based upon the best model हम लोग क्या करेंगे, उसके अंदर जो भी हमारे पास जो की एंड वैल्यू है उसमें से हम लोग वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। देखो समझो इस चीज को, फिर से मैं एक्सप्लेन करता हूँ क्या कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं सेकेंड वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूँ, best model name. Best model के अंदर मैं क्या करूंगा, जो भी हम लोग का यहाँ पे मल्टीपल model है, इस model से हम लोग क्या करेंगे, की को फाइंड आउट करेंगे। कौन से की को, तो यहाँ पे अगर मैं इस लॉजिस्टिक रिग्रेशन model का बात करूं, तो हमारे पास लॉजिस्टिक रिग्रेशन में की क्या है, लॉजिस्टिक, ठीक है। इसके अंदर हमारे पास क्या है, मल्टीपल की है, मल्टीपल की है एंड मल्टीपल वैल्यूज अवेलेबल है। इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, वैल्यूज कैलकुलेट करेंगे। वैल्यूज फाइंड आउट करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, बेस्ट स्कोर को कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। सो चलो उसके लिए अब हम लोग डिफाइन करते हैं। सबसे पहले क्या, list of लिस्ट ऑफ क्या, लिस्ट ऑफ model. सो जो भी हमारे पास लिस्ट ऑफ model है उससे हमें क्या करना है, उससे हमें सबका कीज फाइंड आउट करना है। सबका कीज इट मीन्स इसका हो जाएगा लॉजिस्टिक रिग्रेशन, इसका हो जाएगा डिसीजन ट्री एंड इसका हो जाएगा हमारे पास रैंडम फॉरेस्ट। सो हमारे पास यहाँ पे कीज आ चुका है कंप्लीट। कंप्लीट किसका, कंप्लीट हमारे पास जो भी एल्गोरिथम्स है उसका हमारे पास कीज आ चुका है। अब हम लोग नेक्स्ट क्या करेंगे, नेक्स्ट हम लोग सो नेक्स्ट हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे डिफाइन करेंगे लिस्ट ऑफ क्या, list of, list of model report dot value. So model underscore report dot क्या है, वैल्यू। जो भी हमारे पास model का रिपोर्ट है उससे हम लोग क्या करेंगे, वैल्यूज को कैलकुलेट करेंगे। अब वैल्यूज आने के बाद हम लोग क्या करेंगे, डॉट इंडेक्स, किस चीज का इंडेक्स, अपने बेस्ट model का। सो इंडेक्स क्या हमारे पास best model, so best model score ये आ रहा है हमारे पास। सो इस चीज को हम लोग कॉल कर देंगे। फिर से मैं समझाता हूँ, थोड़ा सा ध्यान देना इसको। क्या कर रहे हैं हम लोग, सबसे पहले model के की को फाइंड आउट कर रहे हैं, जो भी हमारे पास मल्टीपल model है उसका की को फाइंड आउट कर रहे हैं। उसके बाद मॉडल रिपोर्ट वैल्यूज कॉल कर रहे हैं वैल्यू को फाइंड आउट करने के लिए, एंड इंडेक्स डिफाइन कर रहे हैं हम लोग क्या, बेस्ट model स्कोर। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग यहाँ पे एक और वेरिएबल बनाते हैं। कौन सा वेरिएबल, बेस्ट model करके, उसके अंदर हम, हम लोग कॉल करेंगे अपने model को। So best underscore model equal to क्या करेंगे हम लोग, इसके अंदर मैं डिफाइन कर देता हूँ किसको, मॉडल्स को। सो मॉडल्स एंड इसके अंदर आ जाएगा हमारे पास बेस्ट model नेम। सो ये हमारे पास जो मॉडल्स है क्या है हमारे पास यहाँ पे model. सो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से। सो ओके, सो ये हमारे पास मॉडल्स तो है, मैं इसको ओके, सो ये हमारे पास कंप्लीट model आ गया। model से हम लोग क्या कर रहे हैं, बेस्ट model को फाइंड आउट कर रहे हैं। जो भी हमारे पास यहाँ पे मल्टीपल मॉडल्स है, मल्टीपल model से हम लोग क्या कर रहे हैं, बेस्ट model को फाइंड आउट कर रहे हैं। ओके, सो हमारे पास बेस्ट model आ चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग इसको सेव करेंगे किस फॉर्मेट में, पिकल फाइल के फॉर्मेट में। सो यहाँ पे देखो आप, हम लोग क्या कर रहे हैं, आर्टिफैक्ट के अंदर एक मॉडल ट्रेनर नाम से एक फोल्डर बना रहे हैं। इसके अंदर हम लोग क्या कर रहे हैं, मॉडल डॉट पिकल फाइल नाम से एक फोल्डर फाइल बना रहे हैं, उसके अंदर हम लोग अपने पिकल फाइल को सेव करेंगे। सो चलो सेव कर लेते हैं अब। सो उसके लिए हम लोग यूज करेंगे सेव ऑब्जेक्ट फंक्शन को। कौन सा फंक्शन, ये हमारे पास हेल्पर फंक्शन है जो कि अवेलेबल है हमारे पास यूटिल्स फाइल के अंदर। इसके अंदर हम लोग डिफाइन करेंगे सबसे पहले क्या, देखो हमारे पास सजेशन आ रहा है, कंप्लीट सजेशन आ रहा है। सबसे पहले file path, so file underscore file underscore path. So हमारे पास क्या फाइल पाथ है, model trainer config. So self dot model trainer config, self dot model trainer config dot क्या हमारे पास, trainer train model file path. So okay, so हमारे पास ये है train model file path and उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उसके बाद हम लोग ऑब्जेक्ट को कॉल करेंगे। सो ऑब्जेक्ट ये हमारे पास कहाँ से कॉल हो रहा है, ये जो हम लोग यहाँ पे डिफाइन किया है मॉडल ट्रेनर फाइल पाथ, ये हमारे पास आ रहा है, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उसके बाद हम लोग ऑब्जेक्ट को डिफाइन करेंगे। कौन से ऑब्जेक्ट को, बेस्ट model को। कौन सा ऑब्जेक्ट हमारे पास बेस्ट model, ये है। सो ऑब्जेक्ट को अब हम लोग डिफाइन करते हैं। सो ऑब्जेक्ट इक्वल टू कौन सा ऑब्जेक्ट हमारे पास, बेस्ट model का ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, एक लॉगिंग यहाँ पे डिफाइन करता हूँ। ये लॉगिंग इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है उसको समझो, क्योंकि हमारे पास मल्टीपल एल्गोरिदम्स आ रहा है, ठीक है, मल्टीपल Algorithm डिफाइन कर रहे हैं, वहाँ से हम लोग बेस्ट model फाइंड आउट कर रहे हैं, बट हमें पता कैसे चलेगा कि ठीक है कौन से model का ये हमारे पास बेस्ट model आ रहा है। सो उसके लिए हम लोग एक लॉगिंग डिफाइन करते हैं। सो लॉगिंग डॉट इन्फो, इस टाइम मैं गलती नहीं करूंगा, कंप्लीट नाम लिखूंगा logging dot info, and if string के साथ मैं डिफाइन कर रहा हूँ बेस्ट model, बेस्ट model कौन सा, best model found, best model found found and based upon the best model file मैं क्या कर देता हूँ, उसमें नाम भी चाहिए मुझे, कौन सा नेम है। So model name is, model name is कौन सा model है हमारे पास। सो हम लोग यहाँ पे डिफाइन कर देंगे अपने बेस्ट model के नेम को। सो बेस्ट model नेम, उसके बाद अगर आपको एक्यूरेसी भी चाहिए सो आप एक्यूरेसी भी डिफाइन कर सकते हो। सो एक्यूरेसी स्कोर, आप एक्यूरेसी स्कोर इसके अंदर डिफाइन कर सकते हो। सो क्या है हमारे पास accuracy score, so accuracy score आ रहा है हमारे पास best model accuracy score. So उसको आप यहाँ पे इजीली कॉल कर सकते हो। इस बेसिस से आपके पास model का नेम आ जाएगा एंड हमारे पास कंप्लीट एक्यूरेसी आ जाएगा बेस्ट model का एक्यूरेसी। अब हम लोग क्या करते हैं, चलते हैं फिर से अब हम लोग अपने डेटा इंजेक्शन फाइल के अंदर कोड करेंगे इसके लिए, इस फाइल को रन करने के लिए, एंड उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, रन करेंगे अपने मॉडल ट्रेनर फाइल को। सो आ गए अब हम लोग यहाँ पे। सो मैं क्या करता हूँ, जो भी हम लोग यहाँ पे एरे क्रिएट कर चुके थे डेटा ट्रांसफॉर्मेशन के लिए, अब इसके बाद इसी बेसिस पे मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूँ। सो मॉडल ट्रेनर ऑब्जेक्ट मैं क्रिएट करता हूँ और इसमें सबसे पहले मुझे इंपोर्ट करना पड़ेगा मॉडल ट्रेनर क्लास को। सो मैं यहाँ पे आता हूँ और फ्रॉम, फ्रॉम क्या है हमारे पास फोल्डर का नाम S R C dot, S R C dot क्या है model, S R C dot model, okay so okay so हमारे पास एस आर सी के अंदर कंपोनेंट्स है, right. So component dot model trainer and import मैं कर रहा हूँ किस चीज़ को, सो इंपोर्ट कर रहा हूँ मैं मॉडल ट्रेनर क्लास को। सो यहाँ पे आते हैं मॉडल ट्रेनर क्लास ऑब्जेक्ट को मैं यहाँ पे डिफाइन करता हूँ। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उसके बाद यहाँ पे मैं प्रिंट करता हूँ किस चीज़ को, अपने मॉडल ट्रेनर को। सो इवन, इवन आप इनिशिएट करना चाहते हो तो आप इनिशिएट भी कर सकते हो। सो मैं प्रिंट करता हूँ किस चीज़ को मैं प्रिंट कर रहा हूँ, मॉडल ट्रेनर को। सो मॉडल ट्रेनर क्या है हमारे पास, मॉडल ट्रेनर, ये हमारे पास मॉडल ट्रेनर ऑब्जेक्ट और variable. So model trainer, model trainer, okay, so model trainer dot initiate, क्या इनिशिएट करेगा, model trainer, model initiate model trainer function को हम लोग इनिशिएट कर रहे हैं। एंड इसके अंदर हम लोग क्या डिफाइन करेंगे, train array data, test array data. So इसके अंदर मैं डिफाइन करता हूं अपना train array data and test array data को। So let me copy and paste train and test array data, ठीक है। सो अब हमारा जो है डेटा इंजेक्शन पार्ट भी कंप्लीट हो चुका है, मॉडल ट्रेनर पार्ट भी कंप्लीट हो चुका है। अब टाइम है क्या, प्रोजेक्ट को रन करने का, टेस्ट करने का। अगर कुछ इश्यू आता है उसको हम लोग क्या करेंगे, रिजोल्व करेंगे। सो ओपन करता हूं मैं टर्मिनल।
उसके बाद कंप्लीट कोड को मैं यहाँ पे सो कॉपी करता हूँ सबसे पहले, और उससे पहले मैं क्या करता हूँ, एक्टिवेट करता हूँ अपना इन्वायरमेंट को। सो कॉन्डा एक्टिवेट env, हमारा इन्वायरमेंट एक्टिवेट हो चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, रन करेंगे पाइथन को। सो पाइथन SRC, SRC folder के अंदर कंपोनेंट, कंपोनेंट फोल्डर के अंदर data ingestion dot P Y file. जैसे ही हम लोग हिट इंटर करते हैं कुछ एरर आएगा, रिजोल्व करेंगे उसको, हम लोग चेक कर लेते हैं अगर कुछ होता है तो। सो हमारे पास लॉग जनरेट हो चुका है, यहाँ पे देखो ग्रीन सिग्नल आ चुका है हमारे पास। चेक करते हैं लास्ट लॉग। सो आता हूँ मैं यहाँ पे लास्ट लॉग में। सो ओके, हमारे पास एरर आ चुका है। क्या एरर है चेक कर लेते हैं। यूटिल्स फाइल के अंदर लाइन नंबर 27 में, लाइन नंबर 27 में हमारे पास एरर आ रहा है। क्या है, अंडरस्कोर अंडरस्कोर। सो चलते हैं हम अपने क्या है, चलते हैं अपने यूटिल्स फाइल के अंदर। यूटिल्स फाइल के अंदर लाइन नंबर 27 में क्या है हमारे पास, लाइन नंबर 27 CV। सो CV जो होता है हमारे पास क्रॉस वैलिडेशन स्मॉल में होता है। इसको मैं क्लियर करता हूँ, फिर से रन करता हूँ। देखो जो भी एरर आएगा ना आपको उस चीज़ को आपको समझ के आपको उसको रिजोल्व करना ही पड़ेगा, ठीक है। ऐसे ही ऐसे काम नहीं चलेगा। तो चलो चेक कर लेते हैं, वेट करते हैं फ्यू मिनट्स। सो फिर से लॉगिंग जनरेट हो चुका है। सो मैं चलता हूँ फिर से लॉगिंग फाइल के अंदर, आते हैं यहाँ पे लास्ट लॉगिंग में। सो लास्ट लॉगिंग में यहाँ पे data crop splitting the test data from the independent. Okay, so हम लोग क्या किए हैं, मॉडल ट्रेनर के अंदर हम लोग सिर्फ एक ही लॉग्स डिफाइन किए, राइट। सो इसीलिए हमारे पास लॉग्स जनरेट नहीं हो पा रहा है, बट कोई नहीं, बाद में लिख लेंगे इसको, चलेगा। लास्ट लॉग यहाँ पे जनरेट होगा, टाइम ले रहा है, देखते हैं जनरेट हो पाता है कि नहीं। Model trainer dot pickle file यहाँ पे, सो अभी तक तो नहीं हुआ है, वेट करते हैं फ्यू मिनट्स, because हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे, हम लोग आप अगर देखोगे यहाँ पे, तो अगर मैं आपको दिखाऊं अपना एस आर सी फाइल के अंदर model trainer, so model trainer के अंदर जो है हम यहाँ पे बहुत सारे पैरामीटर्स को कॉल कर रहे हैं। So based upon the parameter क्या होगा, ट्रेन होने में तो टाइम लगेगा ही, ठीक है। इन बिटवीन अगर आप चाहो तो यहाँ पे लॉग्स डिफाइन कर सकते हो। सो मैं क्या करता हूँ, कुछ लॉग्स को यहाँ पे अभी डिफाइन करना स्टार्ट कर देता हूँ। सो सबसे पहले यहाँ पे मैं डिफाइन करता हूँ, कौन सा लॉग यहाँ पे डिफाइन कर, यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, स्प्लिट कर रहे हैं अपने डेटा को डिपेंडेंट एंड इंडिपेंडेंट में। सो मैं यहाँ पे डिफाइन करता हूँ लॉगिंग, तब तक हमारा जो कोड है वो रन भी हो जाएगा। So logging dot info splitting splitting our data into into dependent and independent features, ठीक है। सो डेटा को हम लोग क्या कर रहे हैं, स्प्लिट कर रहे हैं डिपेंडेंट एंड इंडिपेंडेंट में। ओके, सो हमारे पास फिर से एक एरर आ रहा है, कहाँ पे एरर आ रहा है, रैंडम फॉरेस्ट यूटिल्स फाइल के अंदर लाइन नंबर 34 में हमारे पास फिर से एक एरर आ रहा है। चलते हैं यूटिल्स फाइल के अंदर, क्या है हमारे पास यहाँ पे लाइन नंबर, यहाँ पे क्या है हमारे पास प्रिडिक्ट फंक्शन जो हम लोग यहाँ पे डिफाइन किए हैं। सो प्रिडिक्ट फंक्शन में हमारे पास एरर आ रहा है, क्या एरर आ रहा है इसे हमें समझना पड़ेगा। सो प्रिडिक्ट का स्पेलिंग हमारे पास मिसमैच है। सो, इसे हम लोग ठीक करते हैं। प्रेडिक्ट का स्पेलिंग फिर से मैं रन करता हूँ। पाइथन डेटा इंजेक्शन फाइल को चेक करते हैं फिर से, ठीक है। इन बिटवीन चलते हैं फिर से मॉडल ट्रेनर फाइल के पास। सो हम लोग यहाँ पे फर्स्ट लॉगिंग डिफाइन कर दिए। वेट करता हूँ मैं फ्यू सेकेंड, ओके, जब तक यहाँ पे हमारा ट्रेनिंग कंप्लीट नहीं हो जाता है, ठीक है, तब तक हम लोग वेट करते हैं। आपको क्या करना है, लॉगिंग डिफाइन कीजिए अपने मॉडल ट्रेनर फाइल के अंदर वन बाय वन सारे कोड के अंदर, जैसे कि अभी मैं यहाँ पे डिफाइन किया हूँ, यहाँ पे डिफाइन किया हूँ लाइन नंबर 28 में X train Y train X test Y test के ऊपर। आप क्या करो, आप नेक्स्ट के लिए जो है लॉगिंग यहाँ पे डिफाइन करो। सो नेक्स्ट आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो model, model machine learning model object initialization, उसके बाद लॉगिंग डिफाइन कर सकते हो, पैरामीटर्स इनिशियलाइजेशन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप क्लोज कर सकते हो, ठीक है, मॉडल इवैल्यूएशन स्टार्टेड, ठीक है। इसी तरह से, इसी तरह से आप क्या कर सकते हो, कंप्लीट, कंप्लीट जो है आप एक एक करके लॉगिंग डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। So guys let's wait a few seconds and उसके बाद हम लोग कंटिन्यू करेंगे फिर से, ठीक है। ओके, तो आप यहाँ पे देखो हमारे पास कंप्लीट जो है ये कंप्लीट हो चुका है रनिंग। अब हम लोग चलते हैं मॉडल ट्रेनर फाइल के अंदर और ये हमारे पास पिकल फाइल जनरेट हो चुका है। अगर मैं आपको यहाँ पे लॉगिंग दिखाऊं, सो चलते हैं लॉगिंग फाइल के अंदर और ये हमारे पास लॉगिंग फाइल है यहाँ पे। सो ये हमारे पास लॉगिंग फाइल है। हम लोग यहाँ पे क्या डिफाइन किए थे, best model found, model name, कौन सा मॉडल नेम है, रैंडम फॉरेस्ट। एक्यूरेसी क्या आ रहा है हमारे पास, 78% एक्यूरेसी आ रहा है। सो हमारे मॉडल का जो एक्यूरेसी है वो ठीक ठाक हमारे पास एक्यूरेसी आ रहा है। सो इस मॉडल को हम लोग क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं। कितने मॉडल हम लोग डिफाइन किए थे, हम लोग टोटल थ्री मॉडल डिफाइन किए थे। सो अगर मैं आपको फिर से यहाँ पे दिखाऊं, so random forest, decision tree and logistic regression. So based upon this three algorithms हमारे पास फाइनल मॉडल आया, कौन सा फाइनल मॉडल आया हमारे पास, रैंडम फॉरेस्ट, ठीक है। So yes guys, this is all about the model training. Let me know in the comment section if you face any types of the issue, and yes guys, please like the video, subscribe the channel and share with your friends. Thank you.